जय मदात काली भक्तों। आज का जो वीडियो है ये उन लोगों के लिए है जो अक्सर मुझसे सवाल करते हैं, गुरुजी कुछ ऐसा बताइए घर में जैसे कलेश होना बंद हो जाए, घर में बुरी आदतें बंद हो जाएं, नेगेटिविटी खत्म हो जाए और जीवन भर घर में सुधार रहे, प्रगति हो, प्रोग्रेस चलती रहे और मतलब ऑल टोटल हमारे घर में जो चीज़ें पॉजिटिव होनी चाहिए वो चीज़ें हमारे घर में। तो लोग बोलते हैं कि भाई गुरुजी हम कोई उपाय नहीं कर सकते, अगल-बगल के लोग क्या बोलेंगे, इधर से कुछ लोग क्या मांगेंगे, क्या सोचेंगे, ये सब चीज़ें धारणा रख के वो चाहते हैं कि इसे सिंपल तरीके से कैसे करा जाए, जिसमें हम अगर नेचुरल तरीके से इस चीज़ को अगर करना चाहें तो कैसे कर सकते हैं। तो उन सभी का जो समाधान है इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको देने जा रहा हूँ। वो सुख और समृद्धि के मैं कुछ ऐसे राज बताने जा रहा हूँ, रहस्य बताने जा रहा हूँ, जिसे आप करोगे अपने घर पे। कुछ ऐसे टिप्स मान लीजिए, ये आपने फॉलो कर लिए, आपके घर में हमेशा पॉजिटिविटी रहेगी, घर में दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की रहेगी, कलेश आपके घर में नहीं होंगे, झगड़े आपके घर में नहीं होंगे, नज़र अगर बार बार लग रही है वो नज़र रखना बंद हो जाएगी। आपको जानकारी देने से पहले हमेशा की तरह आप लोगों से निवेदन है, अगर पर्सनली आप मुझसे जुड़ के कोई अ, समस्या का समाधान चाहते हो और आप जगह-जगह जाके थक चुके हो या कोई भी प्र-, प्रकार की समस्या है, कोई भी संकट है, आपने क्या करना है, मेरे साथ ऑनलाइन अपॉइंटमेंट बुक करना है। छोटी सी अमाउंट पे करने के बाद आपने टाइम लेना है मुझसे, इंस्टा कॉल और फेसबुक कॉल के माध्यम से मुझसे बात करनी है। बात करके जो भी प्रॉब्लम होगी 101% गारंटी के साथ मैं आपको समाधान दूंगा। अब बुक कैसे करानी है अपॉइंटमेंट ये बता देता हूँ। आप मेरे यूट्यूब चैनल का नाम नीचे ब्लिंक होता हुआ देख रहे हैं, Officialdevibhagwatishakti, ठीक इसी नाम से मेरा इंस्टाग्राम और फेसबुक प्रोफाइल है। वहाँ जाके मैसेज बॉक्स पे आप अपॉइंटमेंट लेंगे, चार्जेस पे कीजिए, टाइम लीजिए और टाइम लेने के बाद स्वयं मैं आपसे बात करके प्रॉब्लम डिस्कस करके 101% गारंटी के साथ उस चीज़ का समाधान दूंगा। अब आ जाते हैं आज की वीडियो में जो सुख और समृद्धि के रहस्य मैं आपको बताने जा रहा हूँ। अगर आप फॉलो करते हो आपके घर में हमेशा कुछ ना कुछ अच्छा ही होगा, नेगेटिव चीज़ें बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगी पूरी तरीके से, क्योंकि हिंदू धर्म में जो है वास्तुशास्त्र का ना विशेष महत्व बताया गया है। बहुत से लोग अपना हर एक काम वास्तु के अनुसार ही करते हैं। ऐसे में आज मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से कुछ ऐसे सरल वास्तु टिप्स मान लीजिए, उपाय मान लीजिए, वो चीज़ें बताने वाला हूँ जो आपके जीवन में खुशहाली, सुख और समृद्धि बनाए रखेंगी। कोई उसे टस से मस नहीं कर सकता। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि घर में खुशहाली और समृद्धि बनाए रखने के लिए वास्तुशास्त्र में कुछ महत्वपूर्ण टिप्स दिए गए हैं। इनका पालन करने से घर में सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह बढ़ता है और पारिवारिक संबंधों में सुधार होता है। यहाँ मैंने जो है डेली रूटीन के कुछ सरल वास्तु टिप्स आपको दे रहा हूँ, जिससे आप डेली लाइफ में फॉलो करो और सुख समृद्धि और खुशहाली अपने घर में लाइए। सबसे पहली जो टिप है वो है कि सुबह की शुरुआत सूरज की रोशनी के साथ करें।
हर सुबह जल्दी उठें, अपने घर के सभी खिड़की दरवाजों को आप खोल लें सबसे पहले, ताकि प्राकृतिक रोशनी और ताज़ी हवा आपके घर में प्रवेश करे और सकारात्मक ऊर्जा का संचार प्रवाह हो, बढ़ता जाए, बढ़ता जाए, बढ़ता जाए। दूसरी चीज आपने क्या ध्यान रखनी है, वो है स्वच्छता पर आपने अवश्य ध्यान रखना है। घर की साफ सफाई का ध्यान रखें। साफ सुथरा घर न केवल सुंदर दिखता है बल्कि ये सकारात्मक ऊर्जा को भी आकर्षित करता है। विशेषकर पूजा स्थान हो गया, रसोई का हो गया आपका एरिया, ये हमेशा साफ सुथरा होना चाहिए। रात में सोने से पहले किचन के सिंक के जितने भी जूठे बर्तन हैं वो ऐसा ही ना छोड़े, उनको साफ कर दें। इसके अलावा किसी छोटे से बर्तन में पानी रखकर ढक दें और दूसरे दिन पानी को पवित्र पौधे में डालें। ये उपाय रोजाना करने से घर में बरकत बढ़ती है और खर्चा जो आपका व्यर्थ का पैसा जाता है ना, उस पर भी नियंत्रण आ जाता है। अगली जो चीज़ है वो ध्यान रखने वाली ये है कि पूजा स्थान सही रखें। मेरे कहने का अर्थ है कि पूजा के स्थान को हमेशा घर के पूर्व या उत्तर दिशा में रखें। इसे हमेशा साफ और व्यवस्थित रखें। सुबह शाम नियमित पूजा और धूप बत्ती करने से घर में सकारात्मक ऊर्जा बनी रहती है। पूजा स्थान में फूल, बेलपत्र और अन्य फालतू चीजों का ढेर इकट्ठा ना होने दें। मतलब मैसी ना रखे, खौज पौच ना हो, गंदगी ना जमी जमा हो, मतलब साफ सुथरा हो। अगली जो चीज ध्यान रखने वाली है, घर के प्रवेश द्वार का ध्यान रखना है आपने। कहते हैं जैसे घर का जो मेन एंट्री होती है ना, वो आपका मुंह समझ लीजिए। जैसे घर का मुंह है, अब उसके अंदर क्या जा रहा है, क्या आ रहा है, उसी से आप पीछे का शरीर आपका सही रहेगा या बेकार हो जाएगा। जैसे हमारे मुंह में हम कुछ अच्छा खाना खा रहे हैं तो पेट भी ज़्यादा हैवी नहीं होगा, शरीर भी ठीक रहेगा, पूरा दिन ठीक निकलेगा, अच्छी नींद आएगी, अच्छी सेहत रहेगी। अगर वहीं हम उटपटांग चीज़ें, चाउमीन, मोमोज, ये वो सो खाने लग जाएं तो फिर शरीर हैवीनेस आ जाती है, बीमारियां बढ़ने लग जाती है। तो ये चीज़ों का ध्यान रखना है। तो उसी तरीके से मैं बोल रहा हूँ कि घर के मुख्य द्वार यानी कि प्रवेश द्वार की जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, वो हमेशा साफ सुथरा और कम से कम सुबह तो खुला रखें। दरवाजे पर कोई भी अवरोध नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये घर में खुशहाली का प्रतीक होता है। इसके अलावा संभव हो तो रोजाना मुख्य द्वार के दोनों तरफ आटे से आप रंगोली बनाएं और एक लोटे में पानी भरकर उसमें फूल डालकर रखें। इससे लक्ष्मी प्रसन्न होती है और ये शुभता का प्रतीक बनता है। तो दिन दुगनी रात चौगुनी की तरक्की होती है। माँ लक्ष्मी उस घर में खुद ही आकर्षित होकर आएगी आएगी, आपको करोड़पति भी बनाएगी, आपके अंदर के भंडारे भी भरेगी।
अगली जो चीज़ है वो है, ये भी एक नियम कह लीजिए या आदत कह लीजिए, आपको ये ज़रूर बनानी चाहिए, पौधे लगाने की। घर में हरे भरे पौधे होना, ये ना केवल घर की खूबसूरती बढ़ाते हैं बल्कि ऊर्जा स्तर को भी ऊंचा रखते हैं। तुलसी का पौधा विशेष रूप से शुभ माना जाता है। तुलसी हो गया या अपराजिता हो गया या मनी प्लांट हो गया या केला हो गया या समी हो गया, इन सब के साथ आप ये जो पेड़ पौधे अगर आप लगाते हैं तो अत्यंत शुभ कार्य आपके घर के लिए कहलाते हैं। जितनी भी नेगेटिविटी होती है ये सोप लेते हैं, सोख लेते हैं अपनी तरफ और आपके घर को सकारात्मक ऊर्जा की तरफ लेके जाते हैं। वहीं अगली जो चीज़ ध्यान रखने वाली है वो रात को सोते समय दिशा का भी आपने ध्यान रखना है। अब ये ऐसी टिप्स हैं जो कोई हर कोई नहीं देने वाला वास्तु की, पर मैं आपको बता रहा हूँ और आपके काम आने वाली और आप इनसे बदलाव भी देखोगे। सोते समय सिर को पूर्व दिशा की ओर रखें। ये ना केवल स्वास्थ्य में आपके फायदेमंद होगी बल्कि मानसिक शांति भी आपको प्रदान करेगी। कभी भी दक्षिण की ओर पैर रखकर नहीं सोना चाहिए। स्वास्थ्य और आयु के लिए ये ठीक नहीं होता। तो जितने लोगों की आदत है कि दक्षिण दिशा में पैर करके अगर सो रहे हो, आज ही सावधान हो लो और ये दिशा बदलकर इसको उल्टा कर लो, है ना। तो दक्षिण दिशा में आपने पैर नहीं करना है। अगली जो चीज़ है ये सभी अगर फॉलो कर लें तो और भी अच्छी बात है। ये मेरा पर्सनल फेवरेट है कि खान पीन में अच्छा खान पीन जो है वो आपने अपनाना है। रोज़ाना ताज़े और स्वच्छ भोजन का सेवन करना है। घर में खाना बनाते समय सकारात्मक सोच रखनी है। जिस शक्ति को आप मानते हो उनका नाम जाप करो और खाना बनाओ, क्योंकि अच्छे विचारों से खाना और भी स्वादिष्ट और पौष्टिक बनता है। घर में उतना ही खाना बनाएं जितना आवश्यक हो। अधिक भोजन बनाकर बर्बाद करने से अन्नपूर्णा माँ नाराज होती है। फिर खाना जितना आता रहेगा, राशन जितना आता रहेगा, वो कम होता जाएगा, वो खत्म होता जाएगा। आपको लगेगा ये तो डबल खर्चा हो रहा है, डबल खर्चा, भूख नहीं बढ़ रही है पर वेस्टेज बढ़ रहा है। अगली जो चीज़ है, जगह-जगह पर बिखरे सामान को व्यवस्थित करना, ये आपने सबने नियम बनाना है। घर के हर स्थान पर जो सामान व्यवस्थित आप रखना है। बिखरे हुए सामान से नकारात्मक ऊर्जा उत्पन्न होती है। हर चीज को अपने स्थान पर रखने से मानसिक शांति मिलती है। रोजाना घर में झाड़ू और पोछा जरूर करें। इसके अलावा जाल और जो धूल ये सब चीज़ें होती है ना, ये भी आप पोंछते रहें, इन्हें साफ करते रहें। जितना ये जाला और जितनी मकड़ी और जितनी गंदगी आपके घर में जमा होगी कोनों-कोनों में, तो उतनी ज़्यादा दरिद्रता आपके घर में आएगी और नेगेटिविटी आपके घर में फैलेगी।
अगली जो चीज़ है, सारा वातावरण आपने साफ कर लिया, सब कुछ अच्छा कर लिया, पर आपने वाणी ही अपनी सब सही नहीं रखी। घर के सदस्यों के साथ सकारात्मक बातें करनी है, एक दूसरे का मनोबल बढ़ाना है और घर में खुशहाली का माहौल बनाना है। इससे रिश्तों में मजबूती आती है और फालतू में जो झगड़ा, कलेश, लड़ाई होती है ना, वो खत्म हो जाती है। साथ ही घर की स्त्री सदैव हंसते और मुस्कुराते हुए, इससे घर में क्या होगा, अगर घर की लक्ष्मी हंस रही है, मुस्कुरा रही है, खुश है ना, तो आपका घर देखना इतना पॉजिटिव होगा, इतना पॉजिटिव होगा, कोई विपदा नहीं आएगी, कोई परेशानी नहीं आएगी और आएगी भी चुटकियों में चली जाएगी। आपको पता भी नहीं लगेगा ये परेशानी का हल हुआ तो हुआ कैसे, क्योंकि घर की लक्ष्मी, आपकी पत्नी, आपकी बहन, आपकी बेटी, वो प्रसन्न है, वो खुश है, वो दुखी नहीं है। और अगली जो चीज़ है ध्यान रखने वाली वो है समय पर बिस्तर को ठीक करना। सुबह बिस्तर को ठीक ज़रूर करें। मतलब कुछ लोगों की आदत होती है, उठ गए, सो के उठ गए, आप बिस्तर फैला है तो फैला है, सबसे बुरी आदत ये कहलाती है। अगर सुबह में ही आपने नेगेटिविटी फैला दी, पूरा दिन आपका आलस्य से भरा रहेगा, नेगेटिव रहेगा। इससे घर में क्या होगा, अगर आप ये चीज़ें कर मतलब उठते ही ना अपनी ब्लैंकेट की, अपनी चादर की तही कर देते हो, बिस्तर सही से लगा देते हो, तो इससे क्या होगा, एक तो घर में सुकून आएगा, साफ सफाई का माहौल बना रहेगा। बिस्तर ठीक नहीं करने से लक्ष्मी माँ नाराज होती है और वास्तु दोष बढ़ता रहता है। तो जिस घर में अगर बिस्तर की ऐसी गंदी आदत है किसी भी बच्चे या बड़े की, तो उनको सुधार करें और इसको जल्दी से जल्दी ठीक करके आप व्यवस्थित कर दें। ब्लैंकेट को ब्लैंकेट की जगह में, तकिए को तकिए की जगह में, चादर को बिल्कुल बिना क्रिंज पड़े या बिना सिलबट्टे पड़े आप उसको सही कर दीजिए और धूल मिट्टी उससे साफ कर दीजिए। देखिए आपका दिन इतना पॉजिटिव निकलेगा और पैसों का जो फ्लो होगा वो भी बढ़ेगा। ये दस नियम ऐसे नियम है, अगर आपने इसे करना चालू कर दिया ना, मेरी गारंटी है लाइफ में आधी से ज़्यादा की प्रॉब्लम जो है ना, वो उन चीज़ों के आपको सॉल्यूशन मिलने लग जाएंगे। तो इससे बढ़िया क्या चाहिए ना। तो लाइफ में अगर आपको अपने हर्डल्स, अपनी प्रॉब्लम, अपनी समस्याओं के समाधान चाहिए, कुछ मत करो, कोई उपाय मत करो, कोई टोटका मत करो, ये दस नियम अपना लो। ये कर लिए सब कुछ बेस्ट होने लग जाएगा, बेटर होने लग जाएगा। बाकी अपने कर्मा पे ज़रूर काम करना है, गाली गलोच नहीं करनी, अच्छा व्यवहार रखना है। अच्छा व्यवहार होगा तो सब कुछ आपके साथ पॉजिटिव होगा। अगर आपको भी मेरे वीडियोस अच्छे लग रहे हैं, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके जाना, वीडियो को लाइक करके जाना, ज़रूरतमंद लोगों के साथ शेयर करना ना भूलना। कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखना। दरबार से बने रहें। सभी भक्तों को जय माता दी, जय मां डाटकाली।